C.I.E.T. and C.E.R.T. दोरा प्रस्तुत है कक्षा 9 के लिए उर्दू की धोनी पाठे पुस्तक नवाई उर्दू भाग एक नवाई उर्दू नवी जमात के लिए उर्दू की दर्सी किताब अब पेश है नवाई उर्दू भाग एक का दूसरा सबक रशीद एहमद सिद्धिकी सफ़ा नमबर तेरह तारुफे मुसन्निफ रशीद एहमद सिद्धिकी 1896 इसवी से 1977 इसवी तक रशीद एहमद सिद्धिकी उत्तर प्रदेश के शहर जौनपुर के एक कजबे में पैदा हुए उन्होंने इप्तेदाई तालीम जौनपुर में हासिल की और उसके बाद आला तालीम की घरज से अलीगर मुस्लिम यूनिवसिटी में दाखिला लिया एमे करने के बाद वही मुलाजिम हो गए जब अलीगर यूनिवसिटी में शोबाए उर्दु कायम हुआ तो रशीद एहमद सिद्धिकी उसके सद्र बनाए गए उन्हें अलीगर बहुत अजीज था और उन्होंने सारी जिन्दिगी वहीं गुजारी रशीद एहमद सिद्धिकी ने तालिब इल्मी के जमाने ही से लिखना शुरू कर दिया था उनके मज़मीन तंज और जराफत के आला नमूने हैं वो अमूमन आशारों, कनाईों और चुपते हुए जुमलों में अपनी बात कहते हैं मिलते जुलते लफ़ों और मुतजाद लफ़ों को वो एक नए अंदास से इस्तिमाल करते हैं उनके मौजवात में तनवो है माशरती, सियासी और अदवी मसाइल पर जब वो कलम उठाते हैं तो उनके तर्जे तहरीर को समझने वाला कारी उनकी नुक्ते रसी की दाद दिये बगएर नहीं रहता उनके यहां दिल्चस्प फुकरों, नादिर तश्बीहों, माने खेस इशारों, बर्जस्ता लतीफों और पुर लुट्फ अंदास बयान की वज़ह से निराली अदबी शान पैदा हो जाती है रशीद अहमद सिद्धी को अदबी मिज़ह निगारी के मैदान में सबसे पहला और बाज लोगों की नजर में एहम तरीन मुसनिफ करार दिया जाता है इन दिनों मुश्ताक अहमद यूसुफी इस दर्ज के बेहतरीन नमाइंदे हैं सफ़ा नंबर चौधा रशीद अहमद सिद्धी की अदबी खिद्मात के एतराफ में हुकूमत हिंद ने 1963 इसवी में इन्हें पदमुश्री का एज़ाज अता किया उनको साहित अकादमी के अवार्ट से भी सरफरास किया गया उनका इंतिकाल अलीगर में हुआ मजामीन रशीद मजाया मजामीन का मचमुआ खुंदां रेडियाई तक्रीरों का मचमुआ गंज हाए गिरामाया और हम नफसान रफता खाकों के मचमुएं तनजियात और मुजहकात और जदीद गसल तनकीद और आशफता बयानी मेरी खुदनूश्ट रशीद एहमद सिद्धिकी की एहम तसनीफ हैं सफ़ा नमबर पंधरा चार पाई मुसनिफ रशीद एहमद सिद्धिकी चार पाई और मजहब हम हिंदुस्तानियों का ओड़ना बिछोना है हम उसी पर पैदा होते हैं और यहीं से मदर्से, ओफिस, जेल खाने, कौंसिल या आखरत का रास्ता लेते हैं चार पाई हमारी घुटी में पड़ी हुई है हम उस पर दवा खाते हैं, दुआओ भीग भी मांगते हैं, कभी फिक्रे सुखन करते हैं, और कभी फिक्रे कौम अक्सर फाका करने से भी बास नहीं आते हमको चार पाई पर उतना ही एतमाद है जितना बरतानिया को आई सी एस पर, शायर को काफिये पर या तालिब इल्म को गुलगुपाड़े पर चार पाई की मिसाल रियासत के मुलाजिम से दे सकते हैं, ये हर काम के लिए ना मौजू होता है, इसलिए हर काम पर लगा दिया जाता है एक रियासत में कोई साहब विलायत पास होकर आए, रियासत में कोई असामी ना थी जो उनको दी जा सकती आदमी सूजबूज के थे राजा साहब के कानों तक ये बात पहुँचा दी कि कोई जगा ना मिली तो वो लाट साहब से तै कराए हैं राजा साहब ही की जगा पर इक्तिफा करेंगे रियासत में हलचल मच गई इतिफाक से रियासत के सिविल सर्जन रुखसत पर गए हुए थे ये उनकी जगा पर तैनाद कर दिये गए कुछ दिनों बाद सिविल सर्जन साहब वापस आए तो इंजीनियर साहब पर फालिज गिरा उनकी जगा उनको दे दी गई आखरी बार ये खबर सुनी गई कि वो रियासत के हाई कोट के चीफ जस्टिस हो गए थे और अपने वली एहद को रियासत के वली एहद का मुसाहिब बनवा देने की फिक्र में थे यही हालत चारपाई की है फर्क सिर्फ ये है कि इन मुलाजिम साहब से कहीं ज्यादा कारामद होती है फर्स कीजिए कि आप बीमार हैं सफर आखरत का सामान मैसर हो या ना हो अगर चारपाई आपके पास है तो दुनिया में आपको किसी और चीज़ की हाज़त नहीं दवा की पुडिया तकिये के नीचे जुशान्दे की देखची सिर्हाने रखी हुई चारपाई से मिला हुआ बोलो बरास का बरतन चारपाई के नीचे मैले कपड़े बच्चों के खिलोने जाडू, आशेजो, रूई के फाए काखस के टुकडे, मच्छर, भूंगे घरिया महले के दू एक बच्चे जिनमें एक आद जुकाम खसरे में मुप्तला अच्छे हो गए तो बीवी ने चारपाई खड़ी करके घुसल करा दिया वरना आपके दुश्मन उसी चारपाई पर लभे गौर लाए गए रॉइंग रूम, सोने का कमरा, गुसल खाना, किला, खानका, खेमा, दवा खाना, संदूक, किताब घर, शिफा खाना सबकी हैसियत कभी-कभी बयक वक्त वरना वक्त-वक्त पर हासिल रहती है कोई महमान आया, चारपाई निकाली गई उस पर एक नई दरी बिच्छा दी गई, जिसकी तै के निशान ऐसे मालूम होंगे जैसे किसी छोटी सी आराजी को मैंडों और नालियों से बहुत से मालिकों में बाट दिया गया हो और महमान साहब, मैं अचकन, टोपी, बैख बख्ची के बैठ गए और थोड़ी देर के लिए ये मालूम करना दुश्वार हो गया के महमान बेवकूफ है या मेजबान बदनसीब चार पाई ही पर उनका मुँ हाथ धुलवाया और खाना खिलाया जाएगा और इसी चार पाई पर ये सो रहेंगे सो जाने के बाद उन पर से मच्छर मक्खी इस तरह उड़ाय जाएगी जैसे कोई फेरी वाला अपने ख्वांचे पर से जाडू नुमा मोर्चल से मक्खिया उड़ा रहा हो चार पाई पर सूखने के लिए अनाच फैलाया जाएगा जिस पर तमाम दिन चिडियां हमले करती दाने जुकती और गालियां सुनती रहेंगी कोई तक्रीब हुई तो बड़े पैमाने पर चार पाई पर आलू छीले जाएंगे मुलासमत में पेंशन के करीब होते हैं तो जो कुछ रुखसत जमा होती रहती है उसको लेकर मुलासमत से सुबगदोश हो जाते हैं इस तरह चार पाई पेंशन के करीब पहुँचती है तो उसको किसी काल कोट्री में दाखिल कर देते हैं और उस पर साल भर का प्यास का जखीरा जमा कर दिया जाता है एक दफ़ा दिहात के एक मेजबान ने प्यास हटा कर इस खाकसार को ऐसे ही एक पेंशन यावता चार पाई पर उसी काल कोट्री में बिचा दिया था और प्यास को चार पाई के नीचे इकठा कर दिया गया था उस रात को मुझ पर आसमान के इतने ही तबक रोशन हो गए थे जितनी सारी प्यासों में छिलके थे और वो यकीनन चौदा से ज्यादा थे चार पाई एक अच्छे बक्स का भी काम देती है तक ये के नीचे हर किस्म की गोलिया जिनके इस्तिमाल से आपके सिवा कोई बाकिफ नहीं होता एक आध रुपया, चंद धेले पैसे, स्टेशनरी, किताबें, रिसाले, जाडे के कपड़े, थोड़ा बहुत नाश्ता, नक्षे सुलेमानी, फेहरिस्त दवाखाना, सम्मन, जाली दस्तावेस के कुछ मसद्दे, ये सब चार पाई में आबाद मिलेंगे मैं एक ऐसे साहब से वाकिफ हूँ, जो चार पाई पर लेटे-लेटे, इन में से हर एक को, उजाला हो या अंधेरा, इस सेहत के साथ, आँख बंध करके निकाल लेते, और फिर रख देते जैसे हकीम नाबीना साहब मरहूम अपने लंबे चौड़े बक्स में से हर मर्स की दवाई निकाल लेते और फिर रख देते थे हकूमत भी चार पाई ही पर से होती है, खानदान के करता धरता चार पाई ही पर बिराजमान होते हैं, वहीं से हर तरह के एहकाम जारी होते रहते हैं, और गुनहेकार को सजा भी वहीं से दी जाती है आलाते सजा में हाथ, पाउँ, जबान के अलावा डंडा, जूता, तामलूड भी हैं, जिनें अक्सर फेक कर मारते हैं ये इसलिए कि तौकुफ करने में घुस्से का ताउद मध्धम न पढ़ जाए और इन आलात को मुझरीम पर इस्तिमाल करने के बजाए अपने उपर इस्तिमाल करने की जरूरत ना महसूस होने लगे चार पाई ही खाने का कमरा भी होती है बावर्ची खाने से खाना चला और उसके साथ पांच साथ छोटे बड़े बच्चे उतनी ही मुर्गियां, दो एक कुत्ते बिल्ली और बेशुमार मक्खियां पहुँची सब अपने करीने से बैठ गए साहिबे खाना सद्र दस्तरखवान है एक बच्चा जयादा खाने पर मार खाता है, दूसरा बड़्टमीजी से खाने पर, तीसरा कम खाने पर, चौथा जयादा खाने पर, और बग्यां उस पर कि उनको मक्खियां खाये जाती है दूसरी तरफ बीवी मक्खी उडाती जाती है और शोहर की बद्जुबानी सुनती और बद्तमीजी सहती जाती है खाना खत्म हुआ शोहर शायर हुए तो हाद धोकर फिक्रे सुखन में चार पाई ही पर लेट गए कहीं दफ्तर में मुलाजिम हुए तो इस तरह जान लेकर भागे जैसे घर में आग लगी है और कोई मजभी आत्मी हुए तो अल्ला की याद में कैलोला करने लगे बीवी बच्चे बदन दबाने लगे चार पाई हिंदुस्तान की आबो हवा तमद्दनों मौशरत जरूरत और इजात का सबसे भरपूर नमूना है हिंदुस्तान और हिंदुस्तानियों के मानिंद धीली ढाली शिकस्ताहाल बेसरो सामान लेकिन हिंदुस्तानियों की तरह गालिप और हुक्मरा के लिए हर किस्म का सामान राहत फराहम करने के लिए आमादा कोच और सुफे के दिलदादा और ड्रेंगरूम के असीर उस राहतो आफियत का क्या अंदासा लगा सकते हैं जो चार पाई पर मैसराती है शोरा ने इनसान की खुशी और खुशहाली के लिए कुछ बाते मुन्तखब कर ली है मसलन सचे दोस्त, शराफत, फरागत और गोशह चमन हिंदुस्तान जैसे मुलक के लिए एहश और फरागत की फैरिस्त इस से मुखतसर होने चाहिए मेरे नस्दीक तो सिर्फ एक चार पाई इन तमाम लवाजिम को पूरा कर सकती है रशीद एहमाद सिद्दीकी सफ़ा नमबर अठारा मश्क लवजो मानी फिक्रे सुखन करना शेर कहना शेर कहने की कोशिश करना आई सी एस इंडियन सिविल सर्विस अंग्रेजों की जमाने की इंतिजामी मुलास्मत की सर्विस जिसे अब आई एस इंडियन एड्मिनिस्टेटिव सर्विस कहते हैं गुल गपाडे शोर गुल असामी नौकरी मनसब इक्तिफा करना कनात करना मुतमईन रहना मसाहिब दरबारी बोल पेशाप बराज पाखाना पांच साथ पांच साथ ये तलफ़ बोल जाल के लहजे या बेतकलुफ तहरीर में इस्तिमाल होता है चौदा तबक रोशन होना चौदा तबक के माने साथ जमीन, साथ आस्मान मुराद दिमाख या तबियत का खूब खुल जाना मिजाज में पूरी तरह बहाली आ जाना आशे जू जू का जोश दिया हुआ पानी जो कमजोर मरीजों को दिया जाता है लबे गौर मरने के करीब लफ सिमाएने कब्र के किनारे आराजी जमीन, खेत सुबक दोश फारिग नक्षे सुलेमानी कोई तावीज या दूआ, इमलियात की मशूर किताब तामलोट बगेट टोंटी का लोटा, डोंगा सम्मन अंग्रेजी अदालत में हाजिर होने का तहरीरी हुक्म नामा कैलूला, दूबहर के खाने के बाद की मुख्तसर नीद सफ़ा उन्नीस गोर करने की बाद रशीद एहमद सिद्यकी का शुमार उर्दू के मारूफ इंशिया निगारों में होता है इनकी नस्र जराफत का आला नमूना है वो आम तोर पर अपनी तहरीरों में सियासी, महाशरती और अदबी मसाइल का जिक्र करते हैं और उनको दिल्चस्प बनाने के लिए नादिर तश्पिहात, मुतजाद अलफास और मिज़ावा इशारे से काम लेते हैं उनके तंस का वार भी भरपूर होता है सवाल नमबर एक रशीद आहमस सिद्गी ने चार पाई को हिंदुस्तानियों का ओड़ना बिछोना क्यूं कहा है सवाल नमबर दो रशीद आहमस सिद्गी ने चार पाई की मिसाल रियासत के मुलाजिम से क्यूं दी है सवाल नमबर तीन हिंदुस्तानी घरानों में चार पाई को किस-किस काम के लिए इस्तिमाल किया जाता है? सवाल नमबर चार मुसनिफ ने चार पाई को जरूरत और इजात का सबसे भरपूर नमूना क्यूं कहा है? सवाल नमबर पांच चार पाई में रशीद अहमस सिद्धिकी ने आम हिंदुस्तानी रहन सेहन का जो नक्षा खेंचा है उसे मुगतसर लिखिए अमली काम चार पाई का जो पैराग्राफ आपको पसंद हो उसे अपनी कौपी में खुशख़त नकल कीजिए इस सबक में जो मुहावरे इस्तेमाल किये गए हैं उन में से कोई पांच मुहावरे तलाश कीजिए और उनके मानी भी लिखिए इसी के साथ नवाई उर्दू भाग एक का दूसरा सबक यहां समाप्त हुआ इसके बाद सबक तीन आता है प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. रस्ता है आता है ठाहिए लोड़ यहत्तो का दोर लुड जो यहावरे दोए धन workforce झाल झाल